Welcome to Darshna's kitchen. Jab aap Bahar jaate ho aur golgappa khane ka Man ho तो आप 7 flavour pani puri ज़रूर खाते होंगे। तो चलिए ज़्यादा मेहनत न करते हुए आज हम 7 फ्लेवर पानी सिर्फ एक ही पानी में बनाएंगे। सबसे पहले एक मिक्सिंग जार के अंदर 1 कप डालेंगे धनिया, उसके अंदर हम डाल देंगे आधा कप पुदीना पत्ते, पुदीना फ्लेवर के लिए। उसके अंदर मैं ऐड कर दूंगी 2 हरी मिर्च, थोड़ी सी तीखी है क्योंकि मुझे ज़्यादा तीखा पानी पसंद है। उसके अंदर डाल दूंगी एक बड़ा सा अदरक का टुकड़ा, अदरक फ्लेवर के लिए, लहसुन फ्लेवर के लिए 5 से 6 कली लहसुन, और उसके अंदर डाल दूंगी मैं छोटा सा टुकड़ा गुड़। इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ नींबू के रस का आइस क्यूब, आप नींबू का रस भी ले सकते हो। 1 चम्मच डाल दूंगी भुना हुआ जीरा। उसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ 1 चम्मच jaljeera फ्लेवर के लिए jaljeera. उसके अंदर ऐड कर रही हूँ 1 टेबलस्पून chaat masala. इसमें से आपको जो भी फ्लेवर पसंद नहीं हो वो आप स्किप कर सकते हो। उसके अंदर डाल दूंगी मैं हाफ टेबलस्पून पानी पूरी का मसाला, ये टोटली ऑप्शनल है। स्वाद अनुसार डाल देंगे हम नमक। इसके अंदर हम डाल देंगे इमली का पानी, या तो आप इमली का पेस्ट भी बोल सकते हो, आपको जितना पसंद हो खट्टा पानी उतना आप डाल सकते हो। इन सब की हम पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। पेस्ट हमारी तैयार है। अब एक मिक्सिंग बाउल के अंदर हम सारी पेस्ट ऐड कर देंगे। इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ 500 ml पानी, एकदम चिल वाटर है ताकि ये हमारा पानी एकदम ग्रीन बना रहे। इसके अंदर ऐड कर देंगे पिंच हींग और सबको अच्छी तरह से मिला देंगे। एकदम से अच्छा सा ग्रीन कलर आया हुआ है, बहुत अच्छा सा पानी बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही अच्छी सी जो हमने इंग्रेडिएंट्स डाला था उसकी अच्छी सी अरोमा भी आ रही है। इसके अंदर हम ऐड कर देंगे 2 बड़ी चम्मच नमकीन बूंदी। सबको अच्छी तरह से मिला देंगे। बस तैयार है हमारा 7 फ्लेवर पानी पूरी एक ही पानी में, वो भी इतनी जल्दी। तो इसको देखते ही माउथ वाटरिंग हो गया ना। तो आप इसका मजा लीजिए और आप इससे भी अलग कौन सा पानी गोलगप्पे के साथ ट्राई करते हो वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो को वॉच कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। Time to say bye bye.